अस्सलामुअलैकुम viewers, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं pumpkin chutney. तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। हमने यहाँ पे एक अदद pumpkin लिया है, इसे हमने वॉश कर लिया है और उसके बाद हमने इसे टिश्यू ड्राई कर लिया है। तो अब हमने सबसे पहले pumpkin को कट कर लेना होगा और आपने इसका छिलका पील नहीं कर लेना है, क्योंकि इसका छिलका काफ़ी हार्ड होता है। तो अब हमने इसके सीड्स को अलहदा कर लेना होगा और पूरी pumpkin से हमने इसी तरीके से सीड्स को अलहदा कर लिया है। अब हमने pumpkin को इस तरीके से लंबे लंबे स्लाइसेस में चॉप कर लेना होगा और चॉप किए हुए स्लाइसेस को हमने पतीली में शामिल कर लेना होगा। और यहाँ पे हम पूरी pumpkin को स्लाइसेस में चॉप कर चुके हैं। तो अब हमने इसमें पानी शामिल कर लेना होगा। हम यहाँ पे गर्म पानी शामिल कर रहे हैं। आपने उतना ही गर्म पानी शामिल कर लेना होगा जितने में तमाम सारी pumpkin स्लाइसेस डिप हो सके। और pumpkin का छिलका काफ़ी हार्ड होता है। अब हमने इसे पका लेना होगा। हमने 15 मिनट्स तक के लिए हाई फ्लेम पे इन्हें पकने देना होगा। 90 टू 95% आपने पकने देना होगा और उसके बाद इसका छिलका भी सॉफ्ट हुआ होगा तो आप अच्छे तरीके से pumpkin के छिलके को उतार सकते हैं। हमने एक स्ट्रेनर की मदद से तमाम सारा पानी स्ट्रेन कर लिया है और इन्हें हमने थोड़ा सा ठंडा होने दिया और बड़ी ही आसानी से इनके छिलके जो है वो अलहदा कर पा रहे हैं। और इसी तरीके से हमने तमाम सारे pumpkin स्लाइसेस से छिलके को अलहदा कर लेना होगा। और माशाअल्लाह से हम यहाँ पे छिलका अलहदा कर चुके हैं, यानी पील ऑफ कर चुके हैं। तो अब हमने इन्हें अच्छे तरीके से मैश कर लेना होगा। आप चाहे तो आप मैशर की मदद से भी इन्हें अच्छे तरीके से मैश कर सकते हैं, या तो फिर अगर आप चाहें हाथ की मदद से ही आप अच्छे तरीके से मैश कर सकते हैं। और हमने यहाँ पे हाथों की मदद से ही इसे अच्छे तरीके से मैश कर लिया है और पानी जो इसका एक्स्ट्रा है वो सारा अलहदा हो चुका है। अगरचे आप एक के जी pumpkin ले रहे हैं तो उसी के हिसाब से आपने hung curd यानी कि टंगा हुआ दही भी एक के जी ही लेना होगा। बाकी मेजरमेंट हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल चुके हैं। अब हमने pumpkin और दही को अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हम यहाँ पे हस्बे ज़ायका नमक शामिल कर चुके हैं। अब हम यहाँ पे शामिल कर रहे हैं जीरा।
जीरा हम यहाँ पे शामिल कर चुके हैं। तो गार्निशिंग के लिए हमने यहाँ पे अखरोट के मगज़ और किशमिशें रखी हुई हैं। ये कश्मीर की सबसे फेवरेट और फेमस डिश है, जिसे दूध अल के नाम से जाना जाता है। दूध अल यानी pumpkin chutney या तो फिर pumpkin ka Raita। ये बहुत ही ज़्यादा मज़े की बनती है, बहुत ही लजीज और लाजवाब बनती है। उम्मीद है आपको आज का मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगरचे आपको आज का मेरा वीडियो पसंद आया, इसे ज़रूर एक दफ़ा ट्राई कीजिएगा। And don't forget to like, share and subscribe. Bell icon पे प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस के अपडेट्स के नोटिफिकेशंस मिल सके। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, मुझे दुआओं में याद रखिए। हाजिर होती हूँ नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।